पहले हम अपनी guest list त्यार कर लेते हैं और देख लेते हैं कि कितने लोग हमें join करने वाले हैं Based on that हम एक extensive menu प्लान करेंगे और menu प्लान करते वक्त ये जरूर ध्यान रखेगा कि kids friendly भी होना चाहिए menu अगर बच्चे भी ये party में आने वाले हैं तो तो आज के menu में मैंने रखा है मलाई पनीर, बेसन वाले आलू, शाही पुलाव, अजवाइन पराठा, बूंदी का रायता, लच्छा, मीठे में मैं बनाओंगी खीर और चट्नी तो ये देखे मेनू त्यार हो गया है और अब हम start करते हैं कुछ pre preparations a day before सबसे पहले मैं आलू की सबजी बनाने के लिए आलू बॉइल कर लूँगी और आलू बॉइल करने के लिए मैं अपना instant pot यूज कर रही हूँ ये सिंफोनियो ब्राइंट से है मुझे प्र पाकेज में रीसेंट्ली रीसीव गॉआ है और अम रियली री लविंग इस इंसेंट पॉट इसमें बहुत सारे ओप्शन हैं choose from, तो आज मुझे सिर्फ आलू boil करना है, प्रेशर कुक करना है, तो बस मैं प्रेशर कुक का option choose कर लूँगी, और इसमें बहुत ही fast cooking हो जाती है, मैंने काफी सारे आलू लिये हैं, करीबन 10 आलू, तो मैं 15 minutes का timer set कर दूँगी, और मेरे आलू अच्छे से boil हो जाएंगे, तो जब तक मेरे आलू boil हो रहे हैं, तब तक मैं अपना basin भी भून के रख लूँगी, क्योंकि जिस दिन आपको actual में cooking करनी है, ये सब काम अगर आपको करना पड़े, तो बहुत सादा time ले लेता है, तो ये जो भी आपकी जो है, लाइट प्राउन कलर का हो गया है, इसमें से कुश्पु आने लग जाती है, रोस्ट होने के बाद, तो इसे मैं एक कटोरी में निकाल के रख लूँगी, कल के लिए, पुलाओ के लिए, मैं चावल भी बॉइल करके रख लूँगी, सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगी, कुछ मीठा बनाने से, मैं हमेशा जब भी इस तरीकी की कुकिंग करती हूँ, तो मैं सबसे पहले मीठा ही बनाती हूँ, तो आज हम कीर बनाने वाले हैं, उसके लिए मैंने दो लीटर दूद को हाई फ्लेम पे बॉइल करिया है, और करने के बाद फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे, उसमें मैं डालूंगी जवे, तो मैंने दो लीटर दूद लिया है, इसलिए मैं दो मुट्टी जवे डालूंगी, यही मेजरमेंट रहती है, चावल वाली खीर की भी या फिर जवे वाले खीर की बहुत ही पॉफिक बन के आत लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम कुकोते रहने देंगे, हमें इसे बार-बार नहीं चलाना है, इसलिए मैं पीछे वाली गयास पे रख दूंगी और पैरलल कुकिंग करना स्टार्ट करूँगी, तो दूसरी गयास पे में उसे मैंने रख दिया है, और फ्रेंट वाली ग इसमें मैं डालूंगी हीन, जीरा और हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर भी इसमें थोड़ा सा जाधा जाएगा, जिससे की कलर सबसी में जाधा अच्छा है, इसमें फिर मैंने डाल दिया है, ग्रेटेट जिंजर, गालिक और ग्रीन चिलीज, जिंस बच्चे भी जॉइन करेंगे हमें पाटी में, तो खाना बिल्कुल भी मैं स्पाइसी नहीं बना रही हूं, तो जो मैल्ड स्पाइसी वाली ग्रीन चिलीज होती है, भही मैं अपनी कुकिंग में यूज करने वाली हूं, थोड़ा सा अच्छे से से रोस्ट कर लेंगे, जिससे की सभी चीजों का रोव फ्लेवर चला जाए, और उसके बाद हम इसमें बॉइल पटेटो जो हमने कल करके रखा था, उसको कट करके एड़ कर दिया है, और इसमें मैं डालूंगी धन्या पाउडर, किचन किंग मसाला, नमक, और बहुत ही जैकली मैं से मिक्स कर लूँगे, जिससे की मेरा आल अलुओ हमारा अलरेडी पका हुआ है, तो में से बस मीडियुम फ्लेम पे ही रखेंगे, जिससे की आलू जले नहीं, चिपके नहीं, और बीच बीच में अपनी खीर को भी देखते रहें, जिसके की की खीर ना नीचे से जल जाए, तो देखिए आलू 5-7 मिनट में और अच्छे से सिख गया है तो अब मैं इसमें भुना हुआ बेसन जो हमने करके रखा था वो भी डाल दूँगी अराउंड 6 टी स्पून्स मैंने आड़ किया है बेस्ट आप इसकी कॉंटिटी अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर सकते हैं बस इतना बेसन आप डालिए कि हर एक आलू की फांग जो है वो अच्छे से बेसन में कोट हो जाए और अगैन मैं बहुत ही जेंटी से मिक्स कर लू जिससे के आलू जले नहीं और यहाँ पे देखें मेरी खीर भी अच्छे से पक रही है ऑल्मोस पक चुकी है और साइट साइट में जो पैन में खीर लग जाती है वो भी मैं खीर के अंदर ही कर लेती हूँ है मलाई बहुत ही तेस्टी लगती है, मलाई दार खीर बनती है, आप मिक्स कर लें इस तरीके से और खीर जब अल्मोस पक जाएगी, तब इसमें मैं चीनी मिला रही हूँ, तो चीनी की कॉंटिटी बेस्ट आन यार टेस्ट होता है, अगर आपको जादा मीठा पसंद है तो आप जादा डालें, कम पसंद है तो कम, मैंने दो लीटर दूद में करीबन देड़ कटोरी चीनी कर लें, और फिर इसे ऊपर से थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए कार्निश कर लें, मेरे आलू भी अच्छे से कुख हो चुके हैं, तो इसमें मैंने थोड़ा सा अमजूर पाउडर डाला है, और ये सारा धनिया, बस इसे जेंटली मैं मिक्स कर लूँगी, और हमारे बेस तीन काडमम और आधी चम्मच सौफ और तीन लॉंग ली हैं, उसके बाद मैंने इसमें डाला हैं थोड़ा सा नट्स, तो इसमें मैंने नट्स में काजू और थोड़ा से बदाम डाले हैं, और फिर ग्रीन चिली, जिंजर और गार्लिक, सब रफ चॉप करके डाला है, और इसमें थोड़ा सा सौटे कर लूँगी जिससे कि ये गार्लिक बगेरा का रॉफ फ्लेवर चला जाए, फिर इसमें मैंने वन विक साइज अनियन और एट मीडियम साइज टमीटोस रफली चॉप करके अड़ कर दी हैं, अब हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और टमीट है, हमने जो इसमें सौफ टाली है, वो इसे नाचरली एक बीचा फेवर देगी, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगेगा, तो देखे हमारा टमीटो अच्छे से मशी हो गया है, तो अब इसे में ठंडा होने के लिए रख दूँगी, और अब चलते हैं आगे की बादाम फ्लेक्स और किश्मिश, और इसमें मैंने थोड़ा सा भारी कटा हुआ, पनीर भी डाल दिया है, और थोड़ा सा इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे की पनीर हलका सब ब्राउन हो जाए, और उसके बाद जो हमने कल राइस बॉइल करके रखा था, वो भी मै इसके अंदर ढाल दूँगी, उपर से डालूँगी साल्ट, अकार्डिंग टू माइ टेस्ट, जादा साल्ट नहीं जाता है चावल में, तो अब लगबख डेट चमच मैंने डाला है, और उपर से डाला है गरम मसाला, गरम मसाला थोड़ा सा इसे चरचरा फ्लेवर देगा जो कि बहुत अच्छा लगेगा खाने में, फिर बस इसे जेंटिय मिक्स कर लें, जिसे कि जो राइस के ग्रेंस हैं वो टूटे नहीं, और ये देखिए मैंने इसे उपर से थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया है धनिया पत्ता से, तो चलिए अब बनाते हैं मलाई पनीर, उसक और ही, और उसके बाद जो हमने प्याज टमाटर भून के रखा था उसकी प्यारी हम इस तरीके से चान लेंगे, आप चाहें तो पहले चान लें और उसके बाद आप डारेक पैन में आड करें, या फिर अगर आपको बरतन सेप करना है तो गैस को एक्टम लो कर दें और डा बिल्कुल रेस्टरांट का फ्लेवर आपको देगी, थोड़ा सा टीडियस है बट वर्थ ट्रायल है, उसके बाद एक कटोरी में मैं सारे मसाले मिक्स कर रही हूं तो यहाँ पे मैंने दो चमच कॉरियांडर पाउडर, दो से धाई चमच पनीर मसाला और वन टीस्पून कि पेस्ट बना के सबजी में आड़ करेंगे तो वह अच्छे से कुक होता है, और और भी जादा अच्छा फ्लेवर आपको देगा, तो देखे मैंने मसाला मिला दिया है और अब थोड़ी देर मसाले को कुक होने देंगे हम, उसके बाद ग्रेवी बनाने के लिए मैंने इसमे फुल क्रीम मिल्क का यूज किया है, आप चाहें तो पानी भी डाल सकते हैं, बट सबजी की रिचनस लाने के लिए मैंने इसमें फुल क्रीम मिल्क यूज किया है, और जब आपकी ग्रेवी एक बार बॉयल हो जाए तब इसमें आप नमक आड़ कर लें, तो बस ग्रेवी त आटा वो आपना पनीर भी आड़ कर दिया है, फ्लेम आफ कर दीजे और सबसी को गार्निश कर लीजे धेर सारी कसूरी मेथी के साथ, मैंने इसे डिश आउट भी कर लिया है, और उपर से थोड़ा सा और इसका लुक इंप्रूफ करने के लिए इसे मैं सेसमे सीच के साथ कार्निश कर रही हूँ, लग रही है एकदम रेस्टरांट स्टाइल मलाई पनीर, अब चलते हैं अजवाइन पराठा बनाने की तरफ, उसके लिए मैंने लिया है वीट फ्लोर, नमक, अजवाइन, अजवाइन थोड़ी से जादा लिया है क्योंकि उसका फ्लेवर प्रॉमिनेंट रहेगा पराठो म और इसका सॉफ्ट सा डो बना के तियार कर लिया है और अब मैं एक वेट किचन टावल से से ठक के रख दूँगी आदे घंटे के लिए जिससे की आठा अच्छे से से सेट हो जाए और यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ बूंदी कर रायता तो बूंदी भी मैंने अल्रेडी सोप करके रख दिती थोड़े से पानी में बूंदी सोफ्ट हो गई है दही डाल दिया है मैंने इसके अंदर अब मैं इसमें नमक और ठीए सारा भूना जीरा पाउडर आड़ कर दूँगी मिक्स कर लीजे अच्छे से और इसकी कंसिस्टेंसी को राइट करने के लिए पानी आड़ कर लिया है और उपर से मैंने इसमें खुब सारा धनिया पत्ता फ्रेशली चॉप करके डाला है जो इसके फ्लेवर को बहुत ही एन्हांस कर देगा और गानिश करने के लिए बुना अच्छ धनिया और मैंने नमक डाल दिया है इसके अंदर और अब हम इसे सिंप्ली ग्राइंट कर लेंगे और ये देखिए मेरी चटनी भी बनके त्यार हो गई है ये स्टार्टर्स भी अगर आप सर्फ कर रहे हैं तो उसमें भी बहुत ही काम आएगी टेस्टी भी बहुत लगती है और ये मैंने बनाया है मूली का लच्छा, मूली किसली थी मैंने, इसमें बारी कटा हुआ टमाटर और हरा धनिया और मिर्ची डाली है फिर मैंने डाला है भुना जीरा पाउडर, थोड़ा सा नमक और नीबू अच्छे से से मिक्स कर लीजे और ये हमारा ट्रेडिशनल इंडियन देशी सालेट बनके प्यार हो गया है और ये सालेट भी मैंने कट किया है प्याज, टमाटर और हरी मिर्च तो आठा हमारा अच्छे से सेट हो गया है और अब मैं इसे hexagon shape पराठा बनाने वाली हूँ तो मैंने एक लोई ले ली है अच्छे से dust कर लिया है उसे wheat floor से और सबसे पहले मैं इसे गोल-गोल बेल लूँगी एक रोटी की तरह और उसके बाद मैं इसके छे कोने इस तरीके से कुछ फोल्ड करूँगी तो ये देखिए एक flower की shape में आ गया है अच्छे से इसे wheat floor से dust करके हलके हाथ से wheat से बेलूँगी जिससे की इसकी shape intact रहे कोशिश करिएगा कि हर दिशा में आप अच्छे से से बेले अगवाइज इसकी shape खराब हो जाती है तो देखिए मेरा ये पराठा अच्छे से बेल गया है और मेरे husband अभी से से शेख देंगे इस वीडियो को बनाने में मेरे husband ने मुझे बहुत help की है front end पे आपने मुझे देखा है cooking करते हुए बड back end पे उन्होंने मुझे बहुत help की है in shopping, cleaning the house और govind को रखने में क्योंकि मुझे पूरा दिन लगा अच cooking करते बग जो आपने 15-16 minutes की वीडियो देखी है but yes he has helped me a lot cooking करते करते अब हम आगे हैं वीडियो के end में और हमारा सारा खाना बनके जो है तयार हो गया है मुझे जरूर बताएगा कि कौन सी recipe आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई और कौन सी recipe आपने बनाई करते हैं झुल करते हैं का।